अधर बेटी पर्देशिया और किसे आठ सबसे बाइड हो गया आज का अधर टॉपिक है आप जो फोटिलाजेशन था फोटिलाजेशन आपका हो गया फोटिलाजेशन का आरे का जो प्रॉसेस एजिसे हम इंप्लांटिशन करते वो आज पढ़ा जाएगा ठीक है आज मैं इंप्लांटिशन के बारे इंपॉड़ है जैसा कि अगर देखा जाएगा आप लोग में पिछले टॉपिक में दिखा था आज हम आगे का प्रॉसेस देखते हैं कि आखिर हुआ कि हुआता है अगर दिखा जाएगा हमारा जो बॉड़ी है वो है प्लाइड और डिप्लाड दूना तज़्पिक काम करता है। हप्लाइड में अगर देखा जाएगा तो हमारे युगमक हैं वो आपके अगुरित हैं हप्लाइड का जाएगा अगर दिखा जाएगा है। अगर यहां पर यहां पर आप अगर यहां पर आप यहां पर देखा जाएगा है। दå बच्चे कुपथ ही अगल देखा है कि माथा के दिए नदर छीयाली साम चैटा के दिए estarवा से चैटा की हो जो जो मात तरहस खती है, की यहा से किता हुषी हूआ तरहस थी ही आपसा ह्यों शा नुपर्टयूल इंसान तो दिख रहा, लेकिन हमारे अंद जो यूगमक है, वो यूगमक हमारा है प्लॉआड है, प्लॉआड का मतलब क्या होगा कि यह है प्लॉआड मेल और यह है प्लॉआड फिल्मर जम विलेंगे तो आप पर प्लॉआड यही हम लोग उने पिछले टॉपिक में देखा यहनि की क्या हमारे ली अंडा था और इस अंत गों अच्छे तरीके से भेचे दिया था आपका सुप्रत और ढ़िए टेटनी कि यह जाइगोड का रिमान आपका बुल्याड तीक कर जाइगोड विलेंगे प्लॉआड जाइगोड आपके दूर्ड बन तीक अब आगे रहा कि क्या होगा, कि आगे का प्रोसस अगर देखे जिए वो तो आगे का प्रोसस देखने के लिए हम क्या करेंगे, हम इ Mittie Wall इंट इवाल बनाना पड़च्टे होती है यहां पर क्या होता है दो हमारा अंडा से होता है इस अंडा से के अंदर क्या होता है चोटे-चोटे हमारी फॉलिकर्स होता है और इसी के अंदर क्या होता है हमारा अंडा होता है यहां भी होगा, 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 यहां भी होगा अרिपलिकल। ने हीलिए. क्या किरता है क्याक रिपलिकल खेह। अब दो आपक товoo, यहां से क्या हुआ था, अन्दा ब usar, अन्दा निकला था effect का आगा यहां था था बाहार की जो दिवार होती है यहां के जो मूठी बाईनिंग हो ते जो बहार के डिवार होती है। ने जो बहार के डिवार की यह जो दिवार होती है उससे पेडी मैट्रियम के नाम से जाने हैं। तेरी मैट्रियों, दूसरी वाली जो दिवार होती है, वो हमारी मायो मैट्रियों होती है, ते दूसरी वाली दिवार होती है, वो हमारी मायो मैट्रियों होती है, तीसरी वाली सबसे अंदर की जो दिवार होती है, यही हमारी क्या होती है, एंडो मैट्रियों होती है, तीसरी कि इस वनों कीया होता है कि कि इसी एंड़ों के अंदर क्या होता है हमारा यूगमाला true का अंदर क्या होता है। इत इधर से नर्फ मिल गया और माधा मिलकर क्या जीडा। तो जो जाएगा जाएगा लेकिन और अगर देखा जाएगा जो जो जाएगा उनकी संख्याओं में क्या हो रही है बढ़ोतरी हो रही है यानि कि अब देखा जाथा एक सरसे कितनह सेल बन गया, दो सेल बनेते। अब क्या होगा? चलीवेज के बाद क्या होगा? मीतोसे सोगा, अब इसके अंदर देखा, चार सेल्स सेल बन जाए, से पहां को कहा जाता है यह आपको दिखाया गया कि कहां पर आपका इंप्लांटेशन ही पड़ रहा है इंप्लांटेशन का मतलब होता है यानि कि प्रेग्रेंसी के बाद कि इस पुछ के बाद जाए वोट आका हमारे एंडुमेट्रियों कि दिवालमे अच्छे तरीके से इइंप्लांट हो जाएगा तो यहां पर इंप्लांट्रिशन कहा होगा और इंडूमेट्रियूं कि दिवाल बेखा जाएगा ये जो आपका एंदर फर्टिलाजिशन के बाद का मुझा फ्रलोपीन क्यी आंदर सारा काम हो रहा है फैलोपेन ट्यूब का अगर साही यहां पर देखा जाएगा तो 10 से 12 सेंटीमीटर की लंबी नली होती है फैलोपेन ट्यूब दिसे ओबिडफत नली के नाम से भी ओविडफत ट्यूब के भी नाम से जाना जाता है तो यहां पर यहां पर एमपूला में जो फोटिलाइजेश के बाद क्या होगा जाएगो दो से चार से बन जाएगा चार से लवस्ताओं क्या कहेंगे ब्लास्टोमीयर स्केन आप से जाना जाएगा यह सब फैलोपेन ट्यूब के ही अंदर हो रहा है अब क्या होगा फैलोपेन ट्यूब के बाद देखा जाएगा ब्लास्टोमीयर के उच्चा बाद की जाए और योगा सब्सक्राइब आप से सोलर पोसिकी अवस्था को जानते हैं आप से सोलर को सिक्या वस्था को जानते हैं मौरूला करते हैं मौ गुदाते हैं, समया रहा है, यानि कि क्या हुआ है, एंपुला में ही फोटिडाजेशन हुआ है, फोटिडाजेशन के बाद क्या हुआ है, क्लीवेज हुआ है, एक जाइगोट के उन्दर दो सेल बनीज है, वास्ता कोहन क्लीवेज दूआ है, फिर 2 एडर चयाइं फिर दो से बाद फिर माइटिस वुआ है चार से लोगल और फिर यह थी इसके अदर शीद आपका मैटर्व श्युक्तन है इसके फिर मैंतर। प्रटिज़ेशन के चौथे दिन अगर देखा जाएगा फटिदाइजेशन के चौथे दिन यह जो हमारा मौरूला है वह धीरे-धीरे सरग के कहां आएगा आपके एंडोमेट्रियम के दिए आपके यूटरीन क्यावडी के अंदर आएगा कौन यहां पर आगया है यहां पर है हमारा घृड़ आया है कितनी कोची की अवस्था में और से सोला कोची की अवस्था में आपके दूक्रवर्ण करान फटिजीशन के चौथे दिन थीले और कि मौल बन लेकिशा का थे चर दीन में क्या हodes मरूला बन गिया है न वो और आगिया हा यूटरिं원 के अंदर. 003. select के अंदर आहे गा अब इसकी जो संख्या कोशिखा bizim इसके अंदर सो कोशिखाय बन जाएगी। कितने कोछीकाय बनन जाएगे, बच्को. सौ कोचीकायों का एक संव。 इसकी अंदर तयार हो गएगा. सौ कोचीकाय बन जाएगे, इसके अगर देखा जाएगा, सौ कोचीकाय बन जाएगे. यह सौ कोचीकायों वाला जो संव है, यह से हम कहेंगे इसे कहा जाए मौरूल हो गया है यह क्लिए बेज राई यहां पर ट्लीए प्लीवेज के बाद किसका फ्रोशन और मौरुला पूरा पूरा यूंटेवी के अंदर बन गया अब इस यूटिरिन के अंदर बनने के बाद कि आपको में सुरा साइकल की अंदर पढ़ाय थें और में सुरा साइकल के अंदर पढ़ाने के पश्षाथ के रिजुट क्या मिला था कि हमारे जो ओविलीशन होता है वो 15 दिन क्या अगर पढ़ाध निकलता है अंडे निकलने के प्रक्रिया को ही ओविडेशन करते हैं जब आपको ओविडेशन की क्रिया होती है अंडा निकलता है तो वह अंडा निकलने के बाद क्या होता है हमारी बॉड़ी में एले एच और एफसेच का लेवल क्या होता है कम होता है और उस समय क्या होता है अंडे नि यानि कि अब नन्ना सी वच्छा है odok और देखा जाएगा जो 15 से इसका कर्ने का है एक यहां पर अगर यहां पर देखा जाएगा तो यहां पर क्या था और समीडिया कुछ पान्रा दिनका है और यहां पर फंदा निकल यहां पर वर्पुर मात्रा में प्रति यह बूजन में वह बनाती है यह ग्लाइकोजन सिक्रीट करने लगती अपने अंदर से, पूरा ग्लाइकोजन सिक्रीट करने लगती है, क्योंकि इसको पता है कि आने वाले समय में नहीं पर क्या होगा, वो इंप्लांट होगा, जो जाइगोटिक था, जो आने वाले समय में बच्चे का रूप लेगा, वो क्या होगा आप जैसे ही यहां से अन्डा ये औृटो जो ऐसा लुटार पूल स्टूमिय के पास इस पूर्ध या कि इस पूर लुक्विड है उसके अंदर जाना स्ट्रट कर देता। कि इस शुव सबक जेते हैं और प्लस प्लस के अर्ग सब्सकां मुझा घृरी है, जुँसे फटल पम्लक सीट्रस्वा Series करनाश है जाएग हो चिक तेजी से ग्लाइकोजन सिक्रीट कने लगेगा और जाते जाते क्या होगा एक समय ऐसा आगा कि इस ब्लास्टोमेर्स के अंदर एक काविटी बन जाएगी जिसे हम ब्लास्टोमेर्स काविटी के नाम से जाते हैं इसके अंदर एक काविटी बन जाएगी और बीटने क्या हो जाएगी एक खाली काविटी बन जाएगी और इसमें ग्लाइकोजन आके भर जाएगा इसको हम कहते हैं ब्लास्टूला काविटी के नाम से जाना जबना है प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर अभी भी बचा है क्या बचा है आप पर जो ना पैलुसीडा यह जो डिवार है इसे हम कहते हैं जो ना पैलुसीडा के नाम से जाते हैं किसके नाम से जानेगे जो ना पैलुसीडा के नाम से जो ना पैलुसीडा की दिवार अभी भी है यहां पर क्लियर है डेंस समझे क्या हो यह हुई है यह से कितने से सेंगे आपके चार सेल बन जायेंगे इस की गे करना में की चार सत्री कार रोंती चार सत्रां टूर्य सीधेका तो बलाश चुलां के बाद क्या होगा आपका फिर माइटोसीस होगा माइटोसीसोनिक आज से सोलर को सीधिये अवस्था वाला एक स्टेज क्या कहा रहा है। अब देखो अब इस मौरूला स्टेज के अंदर अगर देखा जाएगा यह क्या है फोर्टिलाइजेशन के चार दिन तक लग जाता है इसको मौरूला बनीने को से रड़ यह डिन के अंदर अगर फोर्टिलाइजेशन के चार दिन के बाद यह दो जा आख से छोट्रों को से की आवावस्था था वो कहा बना इसे फैलोप्यन ट्यूब के अंदर बना यह उन्या रहे वाए यह और होगा आाग्यां युटरीन भापटिक के अंदर यह जो फट्याइज सेज हग इस छारो तरफ दिवार है इस दिवार को हम क्या कहेंगे जोना पेडुचिडा कहीं देख़ा जाने अब जो फट्लाइज जून पर हम क्या गेंगे ब्लास्टो मेश स्टेज करेंगे ब्लेट रेक्पी टेज आलिगे स्टेज करेंगे, मिन पर एकिन पर 15 ताब फिर यहां पे अगर देखा जाएगा तब यह क्या होगा चार दिन के बाद जो आगे का स्टेज है उसमें क्या होगा यह जो यूटरीन की कापटी है वो तेजी से क्या करेंगी सिक्रेटरिफ ते यह भर्पूर मात्रा में क्या तरही ग्लाइकोजन निताले कि अब यह सभाइक प्लाइप यदिन सब्सक्राइब है और बशल जाएगा और यह जाए कि जाया तो इस प्लाइप को बन जाए वर्य पुछ अन्हें टोल आप क्या की होगा यह दिखोंगा कि आगे क्या होगा इसे पारिक है जब्लाइपबें लिओन लिए यह जूरेपन पर इसाइब इसके में ब्राइब सब्सक्राइब को गए चो ना जो ना प्हला स्वाकारा घोते होगा ध्रीन रावेटी नीवट फार्टरीविटे जब थे ब्री यहां ते दिया से लुर्ट एज़ ने करें विज्देंगे तो कि संब य casino यह क्या होगा, यह जो embryo है, यह embryo, इस enzyme के secret से क्या होगा, यह दिवार भी तूटेगी, और तूटने के बाद क्या करेगी, यह इसको भी भेदेगी, किसको भेदेगी, endometrium की दिवार को भी भेदेगी, तो भेदने के बाद क्या करेगी, आप छेद करेगी, enzyme निकालेगी, औ पूटेने के बाद इस एंडोपेटरिम के दिवायों को भी छेदी और छेदने के बाद क्या होगी कि यहां पे आकर हमारा जो आपका हिस्सा है इसे हम क्या कह रहा है इसे हम एंब्रियो कह यह आकर यहां पर क्या हो जाएगी इंप्लांट हो जाएगी क्या हो जाएगी इंप्लांट हो जाएगी इसी को ही हम क्या कहते हैं बच्चों इंप्लांटेशन कहते हैं और इंप्लांटेशन को भोगा आपके पोटिलाजेशन क्या अगर देखा जाएगा तो क्या होगा आपके सात्वे दिन यानि कि चार दिन के यहां पर रहेगी तीन तीन के अंदर क्या करेगी वह एन्डोमेट्रियां की दिवार को भेद देगी और भेदने के बाद क्या चाहिए अंदर प्रिवेस कर जाएगी यानि की इंप्लांटेशन टिखेर किया हो जाएगी आपकी कमफलीट हो जाएगी थिए बसष्ण और यहां पर देखिए आपको बताना था इसमें कि जब यह सौर सेल्ट वाले स्क्रेज बनता है को डिज़ में हैं यहां पर नेी experiments यहां पर कियाता है इंसेलण को कहा जाता है फ्रोफो ब्लस्ट नाम से जाना जाता है एंसेले हैंए फ्रोफू बलास्ट की जो सेалист यह दीज़ में क्या है वारी में है ब्लास्टूला कैविटी है यहां पर क्या होगा कि यहां पर सेल्स के संभू कुछ और यहां पर कठा होने लगेगी ठीक है यहां पर यहां पर यानिक नौब बन जाएगा नौब का मतलब घानको सिकाव का एक घाना सा जाल बन जाएगा इसे हम कहेंगे इनर सेल मास्क इसे क् इनर सेलमास के नाम से जाना जाते हैं, इनर सेलमास को क्या है, इन सेल्स को कहा जाता है, प्लासेंटा का निर्मार करता है, इसका निर्मार करता है, प्लासेंटा का निर्मार करता है, तो देखो बचो, ये क्या होता है, कि सातरे दिन क्या होता है, सातरे दिन तक यहां पर है यह जो हार्मोन से निकल लाए इसी ट्रोपोबलाश्ट ते यानि कि जव ग्लाइकोजा इसके अंदर भारा है कि इस फिनारों पे चलेगा यही सारे शिर्स जीसे हम ट्रोपोबलाश्ट करें यहीं ट्रोपोबलाश्ट क्या करें आने वारे समय में प्लात्यात्तािन कि वाद एक्षिकbblesद रहें पूछता है कि लेsocial नीचे घिरता है अने-वले उत्याप निकलता है निकलता है devenir उत्याइट और अफरस्थ का लेवर नीचे घरता है तो क्रपा तोフ प्लाति नर्आ हुता है लेबल तो गिरने लगते हैं यानि कि जब प्रेगनेसी होती तो इसका लेबल हमें गिरना नहीं चाहिए जब गिर जाएगा तो हमारा भूड क्या हो जाएगा खारा हो जाएगा यानि कि LH और FSH का लेबल मेंटेन करने के लिए कार्पूलू लूटियम उसको मरने से बचाने करने कि वो क्रफूलूटेशन जिन्दा नारा है और तेजी से क्या करें 15 दूरूट लेबल पॉज़्शन प्रेश्ट्रोड लेवर मेंटेन की यानि कि आने वाले ये लंबे समय तक कार्पूलूटेशन का टेजी से क्या कर अथे श्रूजन पोज़िस्ट्राइफन कर निर अन्दर से HCG हार्मोन का निमार करता है और हार्मोन का निमार करते करते क्या होता है तीन महीने बार क्या होता है पूर रूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू जब secondary o-sides बहाँ निकल गया तो लेवल जब काम होगा एले चरा अफसरच का तो पोजिटान अच्छन का भी लेवल काम होता जब पोजिटान अच्छन का लेवल काम होता तभी तो आपकी अच्छन का लेवल को निकालने लगेगा तो हमारा जो कर्पस लूटियम है उससे के अंदर तो एस्टोजन और पोजिटान रिलीज हो रहा है वह नीचे कितने के बज़ा क्या होते हैं वह उपर उठते चले जाते हैं और उपर यानि कि एस्टोजन और पोजिटान नो महीने तक तेजी से हागोस निकालने लगे यानि किता बताक अगर देखा जाएगा बोडी में बस तीन महीने तक मेंटेन करता है कार्पस लूटिय पर प्लासेंटा अब तयार होता है तो आपको कोई में बतल में और पूर्ड रूस आपका क्या होता बत्यां यह उपर जाएगोर था पर क्या होता है इस चुछ को आप अच्छे करिके से सबस्चाइगा यहां पर फॉटिलाजिटिशन हुआ है इस निके बार्प को मौरू पर बれてते हो बन जाते हैं जिससे ब्लाश्टोसिव कभीटी के नाम से जाते हैं कि नारूपे जो सेट्स जाते हैं उनको हम प्रोको ब्लाच कहते हैं और क्या होता है कि इनकी बीच में कहीं कहीं एक जगह क्या होता है को सिकाओं को जुन्ड बनता है यानिक एक नौब बन जाता है यहीं से प्लासिंग का डवलप होता है जिसे बचों को बोजन होती है इसे सब्सक्राइब क्या होगा कि इस रहे शक्या远 हो गारिक जाएगा यह जो ब्लास्टूला जो ब्लास्टोरमेस काविटी को इंप्लांыт हुन нам कितना दिन तक लग जाएगा सुथ दिन तक लग जाएगा वह दु你 जैसे यह एंप्लांट हुआ एंडोमेट्रियम के अंदर घुस जाए घुसने के अगले दिन बाद ही क्या करेगा यह जो ट्रोपोब्लास्ट है जो किनारे वो जो सेल्स गए हैं यह सेल्स क्या करेंगे तेज़ी से अपने अंदर अब होती है उस प्रेगानि और यूरिय्ड के यूरिय confirm है। में पता चल लगता है और हमाली से उसτι तेजी दौर दश्च द्राभ दयाए जो कि महिन आते कि यह वाम और टीमींत गॉफ्टैसन कि आतल आस तो इस वकेनगं उब सिंघ कर्धे शी मोट आप कि यह सबंदल सब्सक्राइब हम से जानले में यह साथवे खितर के जींग अन्दी २र सबता था डिरऑ निक्ला ह३ज कि उसके देखा जये केफिर चौथे दिन क्या होगा मोरला प्रेश बना है यह इंप्लांट के रहा हो गया और यह सो तरीके से इंप्लांट हो गया और तेस्ट करेंगे तो अपको पताच वलगा यह आपके आपका प्रिवेंन तो यह इसी प्रतिया को ही क्या ते हैंगे बहुतों, इंप्राइंटेशन कहेंगे आई अब को आपको व्य वीडियो अच्छी लगी हो तो पिल लाइक करें, स्थिर करें, सब्सक्राइब करें जानक से ज़्यादे इसके क्या करें तकि हमां को एह मत मिला हो और हमारे यांदा मोटी वे एनर्जी क्या हो और दबलब को ताकि आपको नई से नई सीजे प्रवाइड करा आजया ठीक है जो भी आपके डॉक्स बागे रहो कमें सेक्शन के निचे आपको कमेंट करिए और हमस और हमस्तों क्या हू तक हमस्तों हू झाय है मत में सेर्व नत cómo हन।